Hello hi everyone, stock tip 1 में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग tata motors के बारे में बात करेंगे, पर उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, जिनके लिए भी चैनल नया है तुरंत जाके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए फॉर my latest update. तो मैंने आप लोग को कुछ बताया था अपनी पहली वीडियो में, आप लोग अगर वो वीडियो नहीं देखे तो आई बटन पे उसका लिंक है, तो डायरेक्टली जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। अब बात करते हैं tata motors के बारे में, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, तो अभी आप लोग देख सकते हैं ये 305 पे ट्रेड कर रही है। और जिस तरीके से मैंने आप लोग को इन्फॉर्म किया था कि लास्ट डे और इस दिन का कंपेयर करें तो यहाँ पे आप लोग को दिखने को मिल रहा है कि 300 से कितनी ऊपर गई है। और मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बोला था कि जल्दी ही ये 315 तक टच करेगी और आप लोग buy में intraday trading कीजिएगा, और उसी तरीके से ये लगातार ऊपर जा रही है। तो एक बहुत अच्छा सिग्नल है जो जैसा मैंने एनालाइज किया था वैसा ही ऊपर जा रहा है tata motors. पर 315 तक आप लोग को केयरफुल रहना है कि उसके बाद चांसेस है नीचे आने का, तो इस चीज़ पे आप लोग बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि 1 मंथ में आप लोग देख सकते हैं कि इतनी ऊपर जाने के बाद भी 318 तक, उसके बाद लगातार गजब का नीचे गिरावट दिखा है मार्केट में, क्योंकि उस दिन मार्केट का अप्रॉक्स 3% तक डाउन गया था, तो इसलिए ये गजब का गिरावट देखने को मिला। अब बात करते हैं nifty 50 और tata motors में कंपेयर करते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग nifty 50 का चार्ट ओपन किया, जैसे nifty 50 लगातार ऊपर थी वैसे ही अगर tata motors की बात करें तो tata motors भी यहाँ से डाउन 303 से ओपन हुई थी और फिर लगातार ऊपर ही रही थी। यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है क्योंकि ये जो लास्ट है 308 तक है और ये जो गई है 305 तक, तो यहाँ पे कहीं पे गिरावट देखने को मिली इस पॉइंट पे। पर अच्छी बात क्या है कि जल्दी ही tata motors चांसेस है कि 315 तक टच करिए। एक बार मैं भी बता रहा हूँ और एक बार आप खुद से भी एनालाइज कीजिए तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आप लोग को भी अच्छे से क्लियरली समझ में आएगा। मैं बस आप लोग को इन्फॉर्म कर सकता हूँ और नेक्स्ट टारगेट प्राइस कर बता सकता हूँ। तो इधर पे बात करते हैं, जब ओपन हुई थी 303 तक ओपन हुई थी और हाई गई है 309 तक, तो मतलब मेरे बोलने से अप्रॉक्स लास्ट में ये 50 भी है, तो मेरे बोलने से अप्रॉक्स सिर्फ ये 6.50 तक का फ्लक्चुएशन बाकी था, नहीं तो एक अच्छा profit गेन होता। और जो लोग ये 303 तक की लोग गई है, तो यहाँ पे एक अच्छा खासा फ्लक्चुएशन देखने को मिला है tata motors में। और कल की जो टारगेट प्राइस की बात करें तो हाँ 315 तक जा सकती है। आप लोग buy में ही share buy में buy कीजिएगा और अच्छा कंपटीशन रहेगा। पर उससे पहले आप एक चीज़ पे ध्यान दीजिएगा, nifty 50 को आप लोग को केयर करना है। nifty 50 की फ्लक्चुएशन किस साइड में है, वो डाउन साइड में है कि ऊपर के साइड में, तो ये सारे चीज़ का केयर करना पड़ेगा। इससे पहले मैंने TCS और रिलायंस इंफ्रा की वीडियो अपलोड की है, तो वो भी मैं आई बटन पे दे दूंगा, आप मेरे चैनल पे जाके वो सारी वीडियो देख सकते हैं, वो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जिनको भी अपना फ्री demat account खुलवाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग तुरंत अपना फ्री demat account खोल सकते हैं और एक अच्छा ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पा सकते हैं। यहाँ से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.